तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैंने 10 पॉइंट मैं आपको बताऊंगा जो कि AKTU से AKTU से रिलेटेड है। जो AKTU की यूनिवर्सिटी है ये 8 मई सन 2000 में बनी थी और तब इसका नाम UPTU था, ठीक है। शुरुआत में जब ये बनी तो ये UPTU के नाम से थी, ठीक है। फिर वर्कलोड कम करने हेतु 2010 में इसे दो भागों में बांट दिया गया, GBTU और MTU, ठीक है। GBTU का मतलब गौतम बुद्ध टेक्निकल यूनिवर्सिटी और महा, महामाया टेक्निकल यूनिवर्सिटी। तो मतलब UPTU को सन 2010 में, मतलब 10 साल बाद उसे दो भागों में बांट दिया गया था, जैसा कि मैंने बताया आपको, GBTU और MTU, ठीक है। तो उसके बाद में फिर क्या हुआ, फिर से 2013 में, मतलब फिर तीन साल बाद क्या हुआ, GBTU और MTU आपस में मिलकर फिर से UPTU बन गया। मतलब समझे आप, यहाँ पे आप शुरुआत में एक ही था, फिर दो हुआ, फिर से एक वही चीज़ एक ही हो गई। फिर 18 सितंबर 2015 को इसका नाम UPTU से AKTU रख दिया। मतलब UPTU मतलब उत्तर प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी से AKTU मतलब APJ Abdul Kalam में बदल दिया गया, ठीक है। तो और दोस्तों यहाँ पे अगला पॉइंट है, सन 2000 में जब कॉलेज खुला था, AKTU मतलब UPTU जब नाम से था, सबसे पहले जब खुला था तो उस समय उनचास कॉलेजेस सिर्फ थे अफिलिएटेड थे इससे, ठीक है। मगर इस समय 2019 में, अगस्त 2019 में 785 कॉलेज, यानी लगभग 800 कॉलेज, यहाँ देखिए नीचे लिखा हुआ है 785 कॉलेज और इंस्टीट्यूट्स जो हैं इससे जुड़े हुए हैं, ठीक है, अफिलिएटेड है, मतलब इतने कॉलेजों के स्टूडेंट का ये पेपर करवाता है, ठीक है, उनका मार्कशीट देता है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। और यहाँ पे मैं आगे अगले पेज पे आ गया हूँ दोस्तों। यहाँ पे सिक्स पॉइंट है कि AKTU दो तरह के कॉलेज को अफिलिएट करता है, ठीक है। एक नॉर्मल अफिलिएटेड कॉलेज होते हैं जिसमें गवर्नमेंट और प्राइवेट होते हैं, जो कि आपको पता होगा, ठीक है। और जो एक होते हैं कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेज, ये कॉलेज होते हैं कि सिर्फ नाम से, सिर्फ एक इंस्टीट्यूट से जुड़े होते हैं, मतलब बाकी इन कॉलेज, ये कॉलेज अपना सिलेबस खुद बनाते हैं और अपना अपने ही कॉलेज में अपने बच्चों का एग्जामिनेशन करवाते हैं, ठीक है। तो ये होते हैं कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेज जो कि जो कि एफिलिएटेड है AKTU से। तो यहाँ पे मैं कुल मिला के चार ही ऐसे कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेज हैं, यहाँ पे मैं नंबर आपके स्क्रीन पे दिखा दे रहा हूँ, ठीक है, तो इसे देख लीजिएगा। और दोस्तों ये सारा डेटा जो भी मैं आपको बता रहा हूँ ये विकीपीडिया से मैंने लिया है और मैंने सोचा कि आप लोग पढ़ना बोरिंग समझते होंगे, इसलिए मैं सारी चीज़ें मैं आपको सोचा बता दूँ वीडियो में। तो दोस्तों अगला पॉइंट है पोस्ट पॉइंट नंबर सेवन, अगस्त दो हज़ार नौ उन्नीस में लगभग चार लाख बच्चों ने AKTU में के एफिलिएटेड कॉलेज में एडमिशन लिया। मतलब इस साल जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, इस साल अगस्त तक बच्चों ने एडमिशन लिया, वो कितने चार लाख लोगों ने एडमिशन लिया, चार लाख बच्चे, मतलब एक साल के बच्चों का है ये, ठीक है, तो फर्स्ट ईयर वालों का। और यहाँ पे आठवां पॉइंट है, 2016 में सबसे कम बच्चों ने एडमिशन लिया। मतलब इसका मतलब ये है कि AKTU ने अपना जो भी एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है उसमें उसने ये बीस हज़ार रुपये सीट लॉक करवाने का कंफर्म कर दिया था, तो बहुत लोगों नहीं दे पाए थे, तो इस वजह से उस समय बहुत कम बच्चों का एडमिशन हुआ था, ठीक है। तो ये हुआ था 2016 में, उसी समय मैंने भी अपने कॉलेज में एडमिशन लिया था, उस समय जब कम बच्चे थे, इसीलिए मेरे क्लास में कम बच्चे हैं। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये पिछले पाँच सालों के मुकाबले काफ़ी कम था, मतलब 2011 से 15 के बीच में जितने एडमिशन जितने ज़्यादा हुए थे उतना 16 में नहीं हुए, मगर फिर 17 से ये चीज़ फिर से नॉर्मल हो गई, मतलब जैसे पहले बच्चे एडमिशन लेते थे उस तरह लेने लगे। फिर इसके बाद पॉइंट नवा है दोस्तों, नवा पॉइंट समझने से पहले आपको एक चीज़ मैं समझाना चाहूँगा। दोस्तों, जितनी भी इंडिया में यूनिवर्सिटीज़ हैं वो यूजीसी से रिलेटेड हैं। तो यूजीसी यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, यूजीसी जो है वो ये है, ठीक है। और यूजीसी है ये टेक्निकल और नॉन टेक्निकल। टेक्निकल का मतलब हुआ जो जैसे एमटेक, बीटेक या एमबीए ऐसी डिग्री प्रोवाइड करती है उन्हें टेक्निकल यूनिवर्सिटी बोलते हैं, ठीक है। तो जो टेक्निकल यूनिवर्सिटी है जैसे AKTU है वो एक टेक्निकल यूनिवर्सिटी है, तो उनको अलग और नॉन टेक्निकल को अलग रखता है, ठीक है। अब जो टेक्निकल यूनिवर्सिटीज़ हैं वो आईआरसीटीसी या फिर क्या बोलते हैं AICTE ये बोलते हैं, ठीक है, All India Council for Technical Education. इसको इसने स्पेशली बना के रखा है जो रूल्स अप्लाई कर सके टेक्निकल जो भी कॉलेजेस हैं उनके ऊपर। तो यूजीसी सबका मालिक है जिसने एक अपना पीए बना के रखा है आई आई इसको, ठीक है। तो ये जो है AICTE, ठीक है, ये इसका पीए है जो कि सिर्फ ऑल जितने भी टेक्निकल यूनिवर्सिटी हैं उनको संभालता है। जैसे AKTU है, AKTU एक टेक्निकल यूनिवर्सिटी है तो उसको ये संभालता है AICTE, ठीक है। तो एक प्रकार से ये भी कह सकते हैं हम कि AKTU जो कॉलेज है वो दोनों का अफिलिएटेड है, यूजीसी से भी और AICTE से भी, ठीक है। तो AKTU में जितने भी AKTU से जितने भी कॉलेज एफिलिएटेड हैं उनमें जो भी रूल ऑफ अप्लाई होता है ना वो AKTU अपने ये इसको इसके हिसाब से अप्लाई करता है, AICTE बताता है और वही इसे फॉलो करना पड़ता है, ठीक है। तो AKTU की तरह और भी स्टेट यूनिवर्सिटी हैं जो दूसरे जगह पे होंगी, जो मतलब दूसरे स्टेट में होंगी, ठीक है, उनको भी ये फॉलो करना पड़ता होगा। जैसे मान लीजिए उत्तर प्रदेश में एक AKTU है तो कहीं हिमाचल प्रदेश में या मध्य प्रदेश में अलग अलग यूनिवर्सिटी हैं जो M Tech, B Tech, M B A की डिग्री प्रोवाइड करती हैं, वो भी AICTE से अगर कनेक्टेड होंगी तो उनको भी ये सारे रूल पचहत्तर परसेंट अटेंडेंस और ए, एक क्लास में मैक्सिमम साठ बच्चे होने चाहिए, ये सारी चीज़ें फॉलो करनी पड़ती होंगी। तो इसका कुछ एडवांटेज भी है, कुछ डिसएडवांटेज भी है। चाहे तो ये जो टेक्निकल यूनिवर्सिटी है AKTU, ये आई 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 सी A I C C T E से अपना नाम अलग कर अलग कर सकती है, वो सिर्फ यू जी सी से कर सकती है, तब भी ये मतलब ए के टी यू अपना डिग्री दे सकती है। मगर कोई एडवांटेज है उस, उसकी वजह से उसको A I C T E का मतलब रूल फॉलो करना पड़ता है A K T U. U G C से कनेक्टेड कॉलेजेस हैं जो टेक्निकल जैसे ए के टी यू है, और नॉन टेक्निकल बाकी M B A B S C वाले, ये सारे नॉन टेक्निकल हैं, ठीक है। तो ये जितने भी कॉलेजेस कनेक्टेड हैं ना, दो प्रकार के हैं, टेक्निकल नॉन टेक्निकल, मैंने बता दिया आपको। और टेक्निकल जो हैं उसके कुछ कॉलेजेस जो हैं A I C T C से ए आई सी टी ई से कनेक्टेड हैं, ठीक है। और चाहे तो कुछ टेक्निकल कॉलेज अपना नाम इससे हटवा भी सकते हैं, इनके रूल रेगुलेशन तब नहीं इसके ऊपर चलेंगे। जैसे पचहत्तर परसेंट अटेंडेंस, साठ परसेंट सीट, ये सारी चीज़ें उनके ऊपर अप्लाई नहीं होंगी वो यूनिवर्सिटीज़ पे जो A I A I C T E के में अपना नाम रजिस्टर नहीं करवाना चाहते हैं, वो सिर्फ यू जी सी के अंतर्गत आना चाहते हैं, ठीक है। तो कुछ फ़ायदा हो गया इसीलिए, अब ये मुझे नहीं पता, मगर कुछ फ़ायदा होगा इसीलिए एक टेक्निकल यूनिवर्सिटी को इसके अंडर आना ज़रूरी है, ठीक है। तो दोस्तों अब चलिए नवा पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, ए के टी यू एक स्टेट यूनिवर्सिटी है जो कि यू जी सी और A I T A I C T E से एफिलिएटेड है। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि जितने भी कॉलेजेस उत्तर प्रदेश के हैं वो ए के टी यू से रिलेटेड हैं, मतलब ए के टी यू से एफिलिएटेड हैं, और ए के टी यू यूनिवर्सिटी जो है इन दोनों दो चीज़ों से आ, मतलब एफिलिएटेड है। तो और बाकी चीज़ें मैंने आपको बता दी, यू जी सी और ए आई सी टी ई क्या होता है, ठीक है। तो अगला पॉइंट यहाँ पे है दस नंबर, ए के टी यू हर साल अपना एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाता है जिसका नाम होता है S double E U P T U, या फिर आप कह सकते हैं S double E A K T U, और जिसके through various type of student जो हैं यहाँ पे एडमिशन लेते हैं ए के टी यू से एफिलिएटेड जितने भी कॉलेजेस हैं। और दोस्तों कुछ यही रूल था ए के टी यू का पूरा। यहाँ पे दोस्तों मैंने आपको मुझसे जितना हो सका मैंने आपको एक वीडियो में इसमें समझा दिया है। और दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, और भी चीज़ें होंगी तो मैं अगले वीडियो में part 2 इसकी बना के या मैं आपको बता दूंगा। तो दोस्तों।